हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana Board Class 9 का सिलेबस 2024-25 के सेशन के लिए। साथ में हम डिस्कस करेंगे Marking Scheme के बारे में। आप लोग नाइन्थ क्लास में आ चुके हो, एट्थ क्लास तक का जो मटेरियल था आपने जो पढ़ा वो अलग तरीके का था। नाइन्थ में आने के बाद आपकी जो पढ़ाई है, आपको बुक्स मिल चुकी होंगी, आप लेके आ गए होंगे बुक्स वगैरह तो, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर आपको ज़्यादा ध्यान रखना है, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या चीज़ें नहीं पढ़नी है, कुछ गड़बड़ें भी हो रही हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको पता लग जाएगी। सारे सब्जेक्ट का सिलेबस नाइन्थ क्लास का और साथ में सारे सब्जेक्टों की Marking Scheme. Marking Scheme होती है कि पेपर जो है किस तरीके का आएगा, पेपर में कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे, वो उसके बारे में है ये सारा ओवरऑल। तो वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो से क्लियर हो जाएंगी और आपकी तैयारी शुरू से ही अच्छी होती चलेगी। अब देखो, पहले तो बता देता हूँ मार्किंग का जो है डिवीज़न किया हुआ है। पहले जो थे ना आपकी प्रीवियस क्लासेस थी, वहाँ पे डिवीज़न इस तरीके से नहीं किया जाता। अभी जो है आपके बीच में तो होंगे सेट एग्जाम्स, यूटी भी बोलते हैं कई, कई जगह पर उनको। तो ये जो एग्जाम्स होते हैं, ये एग्जाम होंगे, एक जो है सितंबर में होगा हाफ, आपका हाफ ईयरली, यानी कि बीच में आधे सिलेबस का पेपर होगा, हाफ ईयरली बोलते हैं उसको, तो हाफ ईयरली एग्जाम होगा। उसके अलावा देखो ये जितने पेपर, कितने पेपर हो गए, तीन तो होंगे आपके यूटी, तीन यूटी होंगे, हर महीने नहीं होंगे ये, ये जैसे अभी गर्मियों की छुट्टियों के बाद एक हो जाएगा, फिर हाफ ईयरली हो जाएगा, फिर बाद में ऐसे होंगे, तीन अरेंज कर दिए जाएंगे जैसे भी रहेगा। तो तीन तो होंगे आपके सेट एग्जाम्स और एक होगा आपका हाफ ईयरली। हर एक पेपर आपका फाइनल स्कोर कार्ड में दो नंबर का लगने वाला है। ये मत सोचना कि इनका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, फालतू में है। हर एग्जाम जो है दो नंबर में लगेगा। और ये जो पेपर्स हैं यूटी वगैरह हैं, ज़्यादातर स्कूलों में बाहर से आएंगे, बोर्ड की साइड से प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो इसका एडवांटेज क्या है, आपके लिए इजी रहेगा। वीडियो के लास्ट में कुछ एक्स्ट्रा हिंट दूंगा आपको सेट एग्जाम्स में अच्छा स्कोर करने के लिए, कुछ गाइडेंस, कुछ चीज़ें बताऊंगा कहाँ से पढ़ना है, क्या क्या पढ़ना है। आपकी जो तैयारी है एक नंबर की होती चलेगी शुरू से ही। उसके बाद में सीआरपी के जो है दो नंबर दिए जाते हैं, टीचर दो ही दे देते हैं ज़्यादातर जगह पे। पाँच नंबर जो है आपके प्रोजेक्ट वर्क वगैरह दिए जाते हैं उनके लगेंगे। और उसके अलावा जो है जैसे फाइल वगैरह देते हैं ना टीचर्स बनाने को, कभी भी देते हैं वो टाइम उनकी मर्जी है, तो ईयर के दौरान में पाँच नंबर होते हैं उसके। उसके अलावा पाँच नंबर होते हैं अटेंडेंस के। अटेंडेंस देख लो, अगर आपकी सेवेंटी फाइव टू एट्टी है तो एक नंबर लगेगा पाँच में से, अगर सेवेंटी फाइव से नीचे है तो एक भी नंबर नहीं लगेगा अटेंडेंस का। यानी कि जो बीस नंबर के असेसमेंट लगते हैं, जैसे इंग्लिश का पेपर अस्सी नंबर का होता है ना, बीस नंबर की जो असेसमेंट लगती है, ये असेसमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। असेसमेंट में आपके जो है आठ नंबर तो होते हैं आपके पेपरों के, यूटी और हाफ ईयरली एग्जाम के। पाँच नंबर होते हैं आपके प्रोजेक्ट फाइल के जो बनाते हो आप लोग, पाँच नंबर होते हैं यहाँ पे अटेंडेंस के, और दो नंबर होते हैं आपकी एक्टिविटी के, पार्टिसिपेट वगैरह करते हो उसके हिसाब से। ज़्यादातर जगह पे टीचर के जो हाथों हाथों में होते हैं नंबर, वो होते हैं पाँच नंबर ये और दो नंबर ये, सात नंबर मतलब प्रोजेक्ट वाले। तो सात नंबर जो है टीचर के हाथों में होते हैं, आठ नंबर जो यूटी के हैं वो आपके ऊपर है, आप कितना स्कोर करते हो। अगर आप बीस में से दस बीस नंबर के होते हैं, दस नंबर भी ले आते हो तो इसका मतलब है कि आपका आधा स्कोर लगेगा।
पार्टिकुलर सब्जेक्ट में। अटेंडेंस कम है तो अटेंडेंस का भी आप ध्यान रखना। बाकी ज़्यादातर स्कूल्स में, प्राइवेट स्कूल्स में तो पूरे नंबर दे दिए जाते हैं अटेंडेंस के भी, तो इतनी ज़्यादा झंझट नहीं होती क्योंकि उनको आगे डाटा देते ही नहीं है, वो शेयर ही नहीं करते बोर्ड के साथ में। अब देखते हैं कि आपकी जो बुक्स हैं उनके बारे में कि कौन सी बुक है। बुक का तो वैसे बता दूंगा मैं। उसके अलावा जो मेन चीज़ है Marking Scheme, Syllabus आपको कंप्लीट करना है, सारे ग्रामेटिकल टॉपिक्स वगैरह सब आपको पता लग जाएंगे। बुक्स देख लो, बुक्स कौन सी आपकी दो बुक हैं, एक है बिहाइव मेन रीडर जो बुक है एनसीईआरटी की है ये, दूसरी जो बुक है सप्लीमेंट्री है मोमेंट्स की, और ये भी एनसीईआरटी की है। दो बुक आपकी लगी हुई हैं इंग्लिश में। अब जो है आप जो है डिविजन्स देख लो, डिवीजन किस हिसाब से किया हुआ है, वेटेज वगैरह। पहला जो है सेक्शन आता है रीडिंग स्किल का। रीडिंग स्किल में आपको जो है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग, डिकोड वगैरह, मतलब लॉजिक्स लगाने हैं बेसिकली। 25% रहेगा, मतलब ये हमें बता रहे हैं कि इस टाइप से क्वेश्चन आएंगे, बट इनकी हमें खास ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। सारे क्वेश्चन का ओवरऑल आप ये समझ लो कि सिक्सटी परसेंट पेपर जो है ईजी आता है और फोर्टी परसेंट पेपर थोड़ा हार्ड आता है या एवरेज दे दिया जाता है। यहाँ पे देखो question paper design subject English में, तो क्वेश्चन पेपर डिजाइन में पहला जो सेक्शन आएगा वो आएगा अनसीन पैसेज का। रीडिंग स्किल बोलते हैं, इसमें आपको दो अनसीन पैसेज दिए जाएंगे जिनमें आपको without internal choice having five M C Q five objective, यानी कि आपको दो पैसेज मिलेंगे, पैराग्राफ होते हैं अनसीन पैसेज, आप पहली क्लासेज में भी करते आए होंगे ना। तो इनमें जो है क्या होता है, पैसेजेस का सब क्लासेज में पैटर्न अलग-अलग होता है। आपको जो है एक जो है पैसेज दिया जाएगा, उसके नीचे पांच एमसीक्यू होंगे उस पैसेज के बेस पे, और पांच सिंगल लाइन क्वेश्चन जिनके आंसर आपको बनाकर लिखने हैं। एमसीक्यू में आपको बस ए बी सी डी वाला आंसर लिखना रहेगा। एक पैसेज ऐसे दिया जाएगा, फिर आपको जो है एक और पैसेज दिया जाएगा ऐसे ही, फिर सेम टाइप के क्वेश्चन इसमें भी देखने को मिलेंगे। और एक्स्ट्रा और करके देते हैं ना कि एक पैसेज के साथ एक फ्री, भाई ये करना है या ये करना है, वो ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, दो पैसेज है दोनों ही आपको करने पड़ेंगे, कंपलसरी रहेंगे, बीस नंबर के रहेंगे पैसेजेस आपके, ठीक है। वैसे पैसेज आसान आते हैं, इसकी टेंशन ज़्यादा मत लेना। सेक्शन बी देखो, सेक्शन बी है ग्रामर। ग्रामर के अंदर आपकी punctuation mark, article, tense, reported speech, active passive voice, conjunction, preposition, modals, subject verb agreement, transformation of sentences, ये आएंगे टोटल बारह, दस नंबर के आएंगे। ये आपको बारह एमसीक्यू दिए जाएंगे, चार ऑप्शन दे देंगे, उनमें से आपको छांटना रहेगा, कोई से भी दस जो आपको इजी लगे वो आप कर सकते हो। वैसे इजी आते हैं सब्जेक्ट, खास तौर पे ध्यान रखना जो टॉपिक्स आपको करने हैं, पंक्चुएशन वाला जो है जरूर करना है, आर्टिकल करने हैं, टेंस करने हैं, रिपोर्टेड स्पीच आपको करनी है, एक्टिव पैसिव वॉइस आपको करने हैं, और उसके बाद में मोडाल्स आपको करने हैं। देखो सारे टॉपिक मैंने नहीं कवर करवाए इसमें, ये जो टॉपिक्स हैं ये कंपलसरी हैं क्योंकि दो दो नंबर के आता है हर एक टॉपिक इसमें से। अगर ध्यान देते हो दो, चार, छः, आठ, दस और बारह, बारह नंबर का मैंने बता दिया है। अगर प्रीपोजिशन कंजक्शन वगैरह आते हैं एक एक नंबर के देते हैं, एट मैक्स ये क्वेश्चन देते हैं, कभी कभी अवॉइड भी कर दिए जाते हैं। तो ये जो पाँच छः टॉपिक मैंने बताए हैं इनको थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना है।
उसके बाद में सेक्शन सी राइटिंग स्किल्स, इसके अंदर आपको एक लेटर एक एप्लीकेशन दी जाएगी इंटरनल चॉइस में। ऊपर जो है आपको एक लेटर दिया जाएगा, नीचे एक एप्लीकेशन। मर्जी है एप्लीकेशन कर लो या लेटर कर लो। आपको जो है अपना दिमाग शुरू से ही ख़राब नहीं करना है कि भाई लेटर करूँ एप्लीकेशन करूँ। एक बार अच्छे से समझ लो, आपको लेटर ही करके आना है पेपर में, ठीक है। एप्लीकेशन को अवॉइड करना है क्योंकि एप्लीकेशन में टीचर्स नंबर काट देते हैं। आपके जो पेपर्स वगैरह है वो तो स्कूल्स में ही चेक होंगे, तो उसकी टेंशन नहीं है, टीचर अपने हिसाब से नंबर देंगे, बट लेटर में टीचर ज़्यादा नंबर देते हैं ज़्यादातर स्कूल्स के अंदर, तो पाँच नंबर का लेटर रहेगा। उसके बाद में notice, message writing, description of event, incident, article writing, report writing, paragraph writing, फलाना ढिमकाना, पोस्टर मेकिंग, सारे टॉपिक्स में से कोई से दो टॉपिक में से क्वेश्चन आते हैं, वो आएंगे आपके पाँच नंबर में। अब इसमें समझ लो कौन कौन सा आपको करना है अच्छे से। नोटिस आपको करना है, नोटिस, रिपोर्ट राइटिंग आपको करनी है, रिपोर्ट राइटिंग, और एक है आपका बस, हाँ यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट। ये तीन टॉपिक जरूर करके जाने हैं, नोटिस, रिपोर्ट और एडवर्टाइजमेंट। इन तीनों टॉपिक में से आपको जो है दो क्वेश्चन मिलेंगे, एक क्वेश्चन और करके दूसरा क्वेश्चन। इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपको इनमें से जरूर मिल जाएगा और आपको एक ही अटैम्प्ट करना है। सारे टॉपिक में दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी ड्राइंग बहुत ज़्यादा अच्छी है तो पोस्टर मेकिंग कर सकते हो, नहीं तो अवॉइड कर सकते हो पोस्टर मेकिंग को। पैराग्राफ राइटिंग भी हार्ड रहता है थोड़ा सा, बट ज़्यादातर केसेज में मैंने देखा है ईयर्स में जो एग्जाम आते हैं, क्योंकि पेपर बाहर से आएंगे, बोर्ड की साइड से, स्कूल वाले नहीं बनाएंगे, तो जो आपके पेपर में है रिपोर्ट राइटिंग, एडवर्टाइजमेंट और नोटिस, ये तीन टॉपिक की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है, तो इनको अच्छे से करके जाना है। अब देखो सेक्शन डी लिटरेचर वाला। अभी तक हमने ऊपर जो देखा ग्रामेटिकल टॉपिक्स थे ज़्यादातर, वो टोटल जो पोर्शन था ऊपर वाला पैसेज और वो चीज़ें, वो आएंगी चालीस नंबर की। चालीस नंबर की आपकी रहेगी इंग्लिश। इंग्लिश के अंदर देख लो लिटरेचर वगैरह, लिटरेचर में जो है आपका चालीस की थी ना, रुको मैं देख लेता हूँ, बीस और बीस, हाँ चालीस नंबर की थी। उसके बाद में अब आता है सेक्शन, वो है लिटरेचर वाला। लिटरेचर यानी बुक्स वाला सेक्शन। बुक्स में आपकी जो बिहाइव नाम की बुक है उसमें से आपको एक पैसेज दिया जाएगा, बुक वाला पैसेज है, अनसीन पैसेज टाइप में ही देते हैं उसको। अब उसमें जो है पांच ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, इंटरनल चॉइस आपको दी जाएगी, यानी कि एक पहरा दे के और करके दूसरा पहरा भी आपको देंगे और उस पर उसके बिहाफ पर आपसे पांच क्वेश्चन पूछेंगे सिंगल सेंटेंस वाले, ठीक है। आंसर आपको बना कर लिखने हैं, एमसीक्यू नहीं आएंगे इसमें, ठीक है। उसके बाद में जो है short answer type question, attempt any two out of four, चार क्वेश्चन देंगे उनमें से कोई से दो करने हैं, छोटे टाइप के आंसर रहेंगे आपके ये। उसके बाद एसे टाइप बड़ा क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन, ठीक है, छः नंबर का। इसमें आपको जो है इंटरनल चॉइस देखने को मिलेगी, यानी कि दो क्वेश्चन देंगे उसमें से एक करना है। अब इसमें जो है बुक में बिहाइव नाम की बुक है, इसमें दो सेक्शंस होते हैं आपके, स्टोरी वाला, पोएम्स वाला। स्टोरी वाले सेक्शन की हम बात कर रहे थे अभी तक, और पोएम वाला सेक्शन भी ऑलमोस्ट सेम सा ही रहता है। अब पोएम्स वाले सेक्शन में से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता छः नंबर वाला, बाकी सेम है। स्टैंजा आएगा आपको जिसमें के बिहाफ पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और साथ में जो है आपको चार में से कोई दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहेंगे। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, आपको इनके राइटर्स वगैरह के नाम, पोएम्स के नाम, चैप्टर्स के नाम वो ज़रूर याद करने हैं साथ में, क्योंकि उनके बिना आपका जो है दो नंबर तो ऐसे ही कट जाएंगे। स्टेंजा के जो पैसेजेस आते हैं उनमें नीचे पूछा जाता है write the chapter name of the poem and stanza के जो राइटर हैं या चैप्टर का नाम है, वो चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है। तो दो नंबर का वो कम से कम रहता है। कभी कभी मैंने देखा चार नंबर का भी एग्जाम में आया हुआ है स्टेंजा की फॉर्म में या जो है पैसेज की फॉर्म में, ठीक है। तो वो चीज़ ध्यान रखना। कंप्लीट बुक, बीहाइव जो बुक है कंप्लीट बुक के आपको हर एक चैप्टर के नाम और उसके राइटर का नाम उसके साथ में याद होना चाहिए, पोएम है तो पोएट का नाम, ठीक है। अब जो है नेक्स्ट सेगमेंट देखते हैं। नेक्स्ट जो बुक है वो है मूवमेंट्स की। इसमें आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आएंगे, वो आएंगे दो नंबर ऑफ क्वेश्चन इतना I guess यहाँ पे इधर की साइड में, अच्छा हाँ नंबर ऑफ क्वेश्चन इधर ही है। तो यहाँ पे आपको जो है दो क्वेश्चन दिए जाएंगे तीन तीन नंबर वाले, छः नंबर का ये हो जाएगा आपका सेगमेंट। उसके बाद में अटेम्प्ट यानी टू आउट ऑफ फोर, चार क्वेश्चन दिए जाएंगे, उनमें से कोई से आपको दो क्वेश्चंस करने रहेंगे। ऐसे टाइप क्वेश्चंस जो है आपको दिए जाएंगे। अब जो है ऐसे टाइप क्वेश्चन छः नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, जैसा कि हमने प्रीवियस बुक में देखा था बीहाइव वाली में, सेम ऐसे ही यहाँ पे भी एक लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और क्वेश्चन का पैटर्न बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा क्वेश्चन मिलते हैं हर सेगमेंट में। बुक को तीन हिस्सों में काट लो, बीहाइव के दो पोर्शन हो जाते हैं और मूवमेंट में एक ही बुक है तो एक ही पोर्शन है। अब तीनों पोर्शन में चार क्वेश्चन होंगे, उनमें से आपको दो करने हैं हर एक पोर्शन में से, जो कि आपके लिए काफ़ी सुविधापूर्वक बात है। I hope समझ में आ गया होगा इंग्लिश का सिलेबस आपको अच्छे से, Marking Scheme. अब देखते हैं नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारा हिंदी। अब हिंदी सब्जेक्ट का भी देख लो, हिंदी सब्जेक्ट में किस तरीके से है। आपकी जो हिंदी की बुक है उसमें व्याकरण, व्याकरण का टॉपिक आएगा पंद्रह नंबर का, जिसमें भाषा और हिंदी का मानक रूप, वर्ण, वर्तनी, र के विभिन्न रूप, बिंदु, नुक्ता, विकारी अविकारी शब्द, तत्सम तद्भव शब्द, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विलोम, अनेकार्थी शब्द, मुहावरे, वाक्य, समास, अलंकार, ये सारे टॉपिक मिल के आएंगे पंद्रह नंबर के। विकारी अविकारी शब्द में और बाकी चीज़ों में देखो एक चीज़ तो बता दूं आपको, कहीं आप टेंशन में लिए रहो कि भाई मेरा क्या होगा, हार्ड रहे, रहेगा या क्या रहेगा। आपको जो है इसी चैनल पर कंप्लीट जो है तैयारी कराई जाएगी जब आपके एग्जाम्स नज़दीक होंगे। सारी चीज़ें, सारे हर एक टॉपिक के बारे में डिटेल जानकारी दी जाएगी, इसको ऐसे करना है, ये टॉपिक पढ़ना है, ये टॉपिक नहीं पढ़ना है, वो सारी चीज़ें डिटेल में आपको समझाई जाएंगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ में, ठीक है। पूरी तैयारी कराई जाएगी इसी चैनल पर। सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लेना याद से, ठीक है। और बीच में भी अगर एग्जाम्स चलेंगे उनकी तैयारी भी आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। अब रचनात्मक लेखन या फिर कह लो पत्तर निबंध लेखन जो होता है वो आएगा आपका दस नंबर का। दस नंबर में पाँच नंबर का आता है पत्तर और पाँच नंबर का आता है निबंध लेखन। उसके बाद में क्षितिज बुक जो है वो आएगी चालीस नंबर की, जिसमें बीस नंबर का कविता वाला पोर्शन, बीस नंबर का कहानी वाला पोर्शन रहने वाला है। इसमें आपको जो है सात पाठ है, ये पाठों के नाम आप मैच कर सकते हो बुक से। वैसे तो बुक को देख लो, बस वही बुक है, कंप्लीट बुक करनी है आपको। गद्य खंड में से जो है बीस नंबर का आएगा, इसमें भी आपको जो है छः चैप्टर देखने को मिलते हैं। कृतिका वाली जो बुक है तीन ही चैप्टर हैं, तो उस हिसाब से सात नंबर का दिया जाएगा। और एक नई किताब इंट्रोड्यूस कराई जा रही है आपको हिंदी में, आदर्श जीवन मूल्य मध्यमा, आठ नंबर की आएगी, इसमें नौ पार्ट हैं आपके। एक चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, बहुत सारे जो जगह है मतलब हरियाणा में डिस्ट्रिक्ट्स है, वहाँ पर पुरानी नैतिक शिक्षा, वहाँ पे उसमें बुक में लिखा हुआ है नैतिक शिक्षा, ठीक है। अगर आपको पुरानी नैतिक शिक्षा, उसमें शायद अट्ठारह से उन्नीस कुछ पाठ थे, आपको वो चीज़ ध्यान रखना है कि पुराने वाली मत उठा लाना, क्योंकि पुराने वाली किसी काम की नहीं है वो किताब। अब आपके लिए नई किताब बोर्ड ने इंट्रोड्यूस कराई हुई है, आदर्श जीवन मूल्य मध्यमा, नाम लिखा हुआ मिलेगा बुक के ऊपर। अगर नाम में डाउट हो रहा है तो आपको जो है नौ चैप्टर आपको आपकी बुक में देखने को मिलेंगे। वैसे तो ज़्यादातर स्टोर्स के अंदर जो है अगर आप किताबें देख रहे हो अलग अलग भी मिल जाएंगी नाइन्थ टेंथ की और ऐसे, लेकिन कई जगह पे नाइन्थ टेंथ की कंबाइंड बुक भी मिल रही है, उस चीज़ का आप ध्यान रखना, ठीक है। कंबाइंड भी ले सकते हो या फिर आप अलग अलग लेने अलग अलग भी ले सकते हो। बाकी सारे ये जो बुक है आपको कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन वेबसाइट पर मिल जाएगा C C L chapter dot com पर। वीडियो के लास्ट में आपको वेबसाइट दिखाऊंगा, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपके लिए जो आपको हेल्प करेंगी एग्जाम्स में। उसके बाद में यहाँ पे मंथ वाइज असेसमेंट वगैरह है वो आपको अभी नहीं देखने हैं, उसकी ज़रूरत पड़े तो ये सिलेबस वगैरह की सबके आपको पीडीएफ अवेलेबल करा रखी है हमने, उसको डाउनलोड कर सकते हो। अब बुक देख लो, क्षितिज भाग एक, कृतिका भाग एक, आदर्श जीवन मूल्य मध्यमा, तो ये तीन किताबें आपकी लगी हुई हैं। अब प्रश्नों का पैटर्न देख लो, प्रश्नों का पैटर्न किस हिसाब से आने वाला है यहाँ पे। तो पहला जो है सेगमेंट आएगा व्याकरण का। व्याकरण में सात तो आएंगे एमसीक्यू, आठ चार क्वेश्चन आएंगे तो दो नंबर वाले, आठ नंबर का ये रहेगा, पंद्रह नंबर का टोटल हो जाएगा। निबंध निबंध और पत्र में मैंने बता ही दिया था, एक निबंध आएगा एक पत्र आएगा। क्षितिज में जो काव्य खंड है, काव्य यानी कि कविता वाला पोर्शन, हाँ कविता वाला पोर्शन, तो इसमें आपको छह एमसीक्यू मिलेंगे जिनके आंसर्स करने हैं। एक आपको जो है काव्यांश पर आधारित अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न, यानी कि एक जो है पहरा दिया जाएगा, उसमें से आपको नीचे क्वेश्चन पूछेंगे, उन क्वेश्चनों के जवाब देने हैं आपको। भाव सौंदर्य या काव्य सौंदर्य या शिल्प सौंदर्य आपको प्रस्तुत करना आना चाहिए, लिखना आना चाहिए, वो मैं सिखा दूंगा एक स्पेशल वीडियो में। तीन नंबर का ये आता है। उसके बाद में रचनात्मक जीवन मूल्य संबंधी प्रश्न, यानी कि बुक से जो क्वेश्चंस वगैरह होते हैं वो भी तो देंगे थोड़े बहुत, तो छः नंबर का वो आपको देखने को मिलेगा। वो ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं होंगे, दो क्वेश्चन आएंगे तीन तीन नंबर वाले। अब जो है गद्य खंड देख लो, कहानी वाला पोर्शन, कहानी वाले पोर्शन में भी छः एम सी के एक पाँच नंबर का पहरा, उसके साथ में जो जीवन परिचय है वो आपका कहानी वाले पोर्शन से आएगा, तो कहानी वाले पोर्शन से आपको याद करके जाने हैं जीवन परिचय।
रचनात्मक जीवन मूल्य संबंधी प्रश्न ये आएंगे, मतलब बुक से जो क्वेश्चन आएंगे चार नंबर के। कृतिका वाली जो किताब है, कृतिका वाली किताब में एक एक नंबर के तीन क्वेश्चन दिए जाएंगे, दो दो नंबर के दो क्वेश्चन मिलेंगे। आदर्श जीवन मूल्य मध्यमा, इसमें आपको जो है दो नंबर के चार क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। और इस तरीके से आपकी जो हिंदी है वो भी कंप्लीट हो जाती है। नेक्स्ट जो सब्जेक्ट आपका वो है गणित। गणित हम हिंदी में नहीं देख रहे हैं, इंग्लिश में देखेंगे क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स इंग्लिश में लिए रहते हैं। लेकिन फिर भी आपको Marking Scheme देख लो एक बार कि हाँ कौन सा जो चैप्टर है वो कितने नंबर का आएगा। हिंदी वाले भी देखो, अध्याय एक है, चैप्टर नंबर सबके सेम मिलेंगे, हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम। चैप्टर नंबर वन है नौ नंबर का आएगा वो पेपर के अंदर। चैप्टर दो और चार ये आएगा इक्कीस नंबर का, तीन आएगा चार नंबर का, पाँच छः सात आठ और नौ ये मिला के आएंगे पच्चीस नंबर के, दस ग्यारह ये आएगा पंद्रह नंबर का। इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन आता है इस वाले चैप्टर से, और यहाँ पर आपका जो है इसमें से इनमें से जो है लॉन्ग क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अध्याय बारह जो है ये आएगा आपका छः नंबर का। तो ये चीज़ है अस्सी नंबर का जो है आपका पेपर इस तरीके से रहने वाला है। यहाँ पे जो है ये क्या था, अच्छा आइडेंटिटी वगैरह दे रखी है जिनके बेसिस पे आपको यूज करना है, क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। काफ़ी सारी चीज़ें बताई जाती हैं सिलेबस में, बट सारी चीज़ें कवर नहीं करी जाती क्योंकि यार पढ़ोगे तो आप अपने आप समझ जाते हो चीज़ें। अब जो है यहाँ पे गणित के लिए आपको कहा तो ये जाता है, गणित में आपको एनसीईआरटी की एक बुक पढ़नी है और एक आपको जो है प्रश्न प्रदर्शिका पढ़नी है, मतलब ये अलग बुक होती है, एग्जाम्पलर जो इसको बोलते हैं, तो ये वो होती है। अब कहते ही हैं बस ये, लेकिन पेपर में अभी तक मैंने जो देखा हुआ है कि पेपर किस तरीके का आता है, तो पेपर के अंदर आपकी जो एनसीईआरटी का जो मैथ होता है उसके क्वेश्चंस कर लो, वो सफिशिएंट होते हैं। अब आपको कौन से क्वेश्चंस करने हैं वो भी आप ध्यान रखना। आप जो क्वेश्चंस करोगे, अभ्यास की मतलब टेक्सचुअल एक्सरसाइज वगैरह होती है वो तो आपको करनी ही है, और साथ में एग्जाम्पल्स पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि मैंने ये ऑब्जर्व करा है कि अस्सी नंबर के पेपर में लगभग चालीस से पचास नंबर के सिर्फ बुक के एग्जाम्पल्स होते हैं, क्योंकि हम उनको पढ़ते नहीं है ना, तो इसलिए एग्जाम्पल्स हमको दिए जाते हैं और एक्सरसाइज में से कम नंबर का देखने को मिलता है, तो आपको एग्जाम्पल्स भी साथ में ज़रूर पढ़ने हैं। अब इंग्लिश मीडियम वाले भी चैप्टर्स देख लो, चैप्टर वन नंबर सिस्टम नौ नंबर का, polynomial linear equation इक्कीस नंबर, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चार number, Euclid geometry line angle triangle quadrilateral circle पच्चीस नंबर, हीरोन्स फार्मूला और सरफेस एरिया वॉल्यूम पंद्रह नंबर और स्टैटिक छः नंबर का जो है आपका टॉपिक रहने वाला है। अब देख लो कि यहाँ पे जो है आपको किस टाइप के जो क्वेश्चन है वो देखने को मिलेंगे। ये अच्छा, ये तो सिलेबस था यहाँ पे। और अब यहाँ पे देख लो क्वेश्चन टाइप, क्वेश्चन टाइप जरूरी है, क्वेश्चन पेपर पैटर्न, उसके बिना पढ़ाई करने का कुछ सेंस कम हो जाता है। आपको जो है बीस नंबर के एक एक नंबर वाले क्वेश्चन मिलेंगे, बीस क्वेश्चन, जिसमें बारह होंगे एमसीक्यू, तीन होंगे वन वर्ड आंसर, तीन होंगे फिल इन द ब्लैंक और दो होंगे असर्शन रीजन क्वेश्चंस। ये आप प्रीवियस ईयर पेपर से देख सकते हो, असर्शन रीजन वाले लास्ट ईयर भी आए थे, तो प्रीवियस ईयर पेपर से जो है आप ये देख सकते हो कि किस टाइप के क्वेश्चंस थे। C C L chapter dot com इसी वेबसाइट पर आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स भी देखने को मिल जाएंगे, पीडीएफ में डाउनलोड कर सकते हो। अब देखो उसके बाद में जो है दो दो नंबर वाले जो क्वेश्चन हैं, पांच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, दो क्वेश्चन में चॉइस मिलेगी, तीन नंबर वाले छः मिलेंगे, उनमें से भी दो में ही चॉइस मिलेगी, पाँच नंबर वाले चार क्वेश्चन मिलेंगे, इनमें भी आपको सारे क्वेश्चनों में चॉइस मिलेगी क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन हो जाते हैं ना। अब जो है एक और नया सेगमेंट है आपके लिए, आपको जाना पहचाना नहीं लग रहा होगा, वो है चार नंबर के तीन क्वेश्चन मिलेंगे, यानी कि बारह नंबर का रहेगा ये सेगमेंट, जिसमें आपको होगा केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन। ये भी प्रीवियस ईयर में आए थे, तो उन पेपर्स को देख के आइडिया लगा सकते हो कैसे क्वेश्चंस होते हैं। ये आपको बुक में नहीं मिलेंगे, कहीं तुम सोचो बुक में से टेप के टेपने हैं, बुक में से ये क्वेश्चन नहीं मिलेंगे आपको, कहीं से नहीं मिलेंगे बेसिकली। ये आपको जो है आपके लॉजिक्स, आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो ही आप इनको अटैम्प्ट कर पाओगे। ठीक है, प्रैक्टिस कर लेना, लास्ट ईयर वाले पेपर से समझ आ जाएगा आपको। और इनमें जो है आपको बेसिकली क्या होता है, एक पहरा देते हैं, जैसे इंग्लिश में अनसीन पैसेज होता है ना, सेम वैसा ही रहता है। यहाँ पे भी पैसेज देते हैं, उसके नीचे क्वेश्चंस पूछते हैं, उन क्वेश्चनों के जवाब आपको देने को रहते हैं। नेक्स्ट जो है देखते हैं, नेक्स्ट सब्जेक्ट है हमारा वो है साइंस। विज्ञान तो बहुत कम स्टूडेंट लेते हैं ना, तो हम साइंस की बात कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बार बस ये देख लो, नंबरों का अगर पार्ट मिलाने रहते हैं कुछ स्टूडेंट को, जो केमिस्ट्री वाला पोर्शन है ये चार पार्ट आपके बीस नंबर के आते हैं। बायोलॉजी के ये दो पार्ट है, ये आपके चौदह नंबर के रहेंगे। उसके बाद में फिजिक्स वाले ये पोर्शन है बाईस नंबर का आएगा, और उसके अलावा एक टॉपिक है खाद्य संसाधनों में सुधार, ये अलग से है, चार नंबर का ये रहता है आपका। बाकी हम इंग्लिश मीडियम में जानते हैं सारा कुछ, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में ज़्यादातर स्टूडेंट बुक को लेते हैं, सब्जेक्ट को लेते हैं इसको। आपने कौन से में ले रखा है वो आप बता सकते हो। यहाँ पे आपको बता रिकमेंड किया जाता है तीन किताबें, बट तीनों की जरूरत तो नहीं होती, आपको सिर्फ एक एनसीईआरटी की साइंस की बुक लानी होती है, सफिशिएंट रहती है वो आपको। अब जो है यहाँ पे देख लेते हैं एक बार तो आपका चैप्टर्स वगैरह, मैटर नेचर बिहेवियर यानी केमिस्ट्री वाले चार चैप्टर हैं आपके, ये चारों चैप्टर आएंगे बीस नंबर के। उसके बाद में जो है बायोलॉजी वाला सेक्शन है फंडामेंटल लाइफ और टिश्यू, फोर्टीन मार्क्स का ये रहेगा। नेक्स्ट जो पोर्शन है फिजिक्स का पोर्शन है, काफ़ी सारे चैप्टर हैं, बाईस नंबर के ये रहेंगे, और चार नंबर का रहेगा इंप्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज। ज़्यादातर teacher food resources, food production वाले चैप्टर को भी बायोलॉजी में ऐड करके पढ़ा देते हैं, तो पढ़ानी तो है यार बुक्स है ना, तो इस तरीके से पढ़ाई जाती है। कुल मिला के आपका जो है इस तरीके से ये पेपर रहेगा। अब देख लेते हैं कि आपका जो क्वेश्चन पेपर पैटर्न है वो किस तरीके से देखने को मिलेगा। क्वेश्चन पेपर डिजाइन साइंस का दो हज़ार चौबीस पच्चीस के सेशन के लिए। अब यहाँ पे जो है इन्होंने कुछ तो देखा नॉलेज अंडरस्टैंडिंग फलाना ढिमकाना, इससे ज़्यादा फायदा होता नहीं है, मैंने देख लिया लास्ट ईयर भी देखा था, और ऐसा जो है लिख देते हैं, लेकिन हमको तो उतनी दिक्कत होती है भाई पेपर में जितनी होती है, है ना।
अब देखो यहाँ पे पेपर किस तरीके से रहेगा। मेन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन आएंगे। अब ये आप साथ में समझते हुए चलना, जहाँ पर भी तीन छः नौ ऐसे करके क्वेश्चन देखने को मिले ना तो समझ लेना तीन पोर्शन आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तो तीनों सेगमेंट में एक एक क्वेश्चन उसका बंटवारा हुआ हो रखा है। अगर आपको तीन छः नौ टाइम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, लगभग सब में बराबर से आते हैं, एक आध सेगमेंट में अलग रहते हैं। अब देखो यहाँ पे छः एम सी क्यू आएंगे जिनमें आपको हर एक सेगमेंट में दो दो मिल जाएंगे। तीन जो है खालिस्तान आएंगे, फिल इन the blank जो एक एक मिलेंगे सारों में, तीन वन वर्ड आएंगे, तीन असर्शन रीजन, यानी सभी पोर्शन में इक्वली डिवीजन मिलेगा इनका। उसके बाद में इंटरनल चॉइस, इंटरनल चॉइस जो आपको दो क्वेश्चन में देखने को मिलेगी, दो क्वेश्चन आप दो नंबर वाले छः क्वेश्चन मिलेंगे जो कि आपको जो है तीनों में पोर्शंस में मिलेंगे। फिर तीन नंबर वाले छः क्वेश्चन मिलेंगे, इनमें भी आपको दो में चॉइस मिलेगी, सब में बराबर मिलेंगे ये भी। उसके बाद ऐसे टाइप के क्वेश्चन भी आपको लगभग सब में बराबर से ही देखने को मिलेंगे। तो ये आपका पेपर रहेगा, मतलब ऑलमोस्ट जो है जितने तीन पोर्शन है ना साइंस की बुक में, सब में से बराबर सा ही देखने को मिलता है। एक आध जो है क्वेश्चन अप डाउन कर देते हैं, किसी में ज़्यादा किसी में कम, बट अप्रोक्सीमेटली इतना ही हमें देखने को मिलता है। लास्ट ईयर पेपर्स बिल्कुल एग्जैक्ट हैं इसी फिनोमिना पर, तो उनको देखकर आप ज़्यादा आइडिया लगा सकते हो पेपर्स के बारे में। अब देखो कोर्स स्ट्रक्चर सोशल साइंस का। सोशल साइंस के अंदर जो है देखो, वैसे तो पीडीएफ बोर्ड वालों ने दे रखे हैं सारी की सारी बना के, अब जो है हिंदी के वालों के लिए बनाए ना इन्होंने, तो ये देखो क्या रच रखा भाई, क्या बताऊँ मैं इसमें से पढ़ के। तो इन्होंने लैंग्वेज डिक्रिप्ट कर दी शायद कुछ पीडीएफ से करते टाइम पे। चलो कोई ना, इंग्लिश मीडियम में सब क्लियर रहता ही हमको। हिस्ट्री देख लो, हिस्ट्री अवर भारत फोर, इसके जो है चैप्टरों के नंबर बिल्कुल सेम रहेंगे। चैप्टर आपके टोटल चैप्टर हैं इस बुक में नौ, नौ में शुरू के जो तीन चैप्टर हैं वो आएंगे आपके आठ नंबर के, तीन चैप्टर बीच के हैं आठ नंबर के, और लास्ट के तीन चैप्टर आएंगे सात नंबर के। उसके बाद में जो है जियोग्राफी कंटेम्प्रेरी इंडिया फर्स्ट, ये बुक के नाम है यहाँ पे इधर की साइड में। इसमें शुरू के तीन चैप्टर आएंगे ग्यारह नंबर के, बाद के तीन आएंगे दस नंबर के। नेक्स्ट जो बुक है डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल साइंस वाली बुक है, इसमें तीन चैप्टर हैं शुरू के ग्यारह नंबर के, बाद के जो दो चैप्टर हैं वो है दस नंबर के। इकोनॉमिक्स, ये जो बुक है इसमें शुरू के दो चैप्टर सात नंबर के, बाद के दो चैप्टर आठ नंबर के रहने वाले हैं। तो इस तरीके से आपका जो है पेपर रहेगा। अब देख लो Marking Scheme या कह लो क्वेश्चन पेपर डिजाइन किस तरीके से किया गया है। ऐसे टाइप क्वेश्चन यानी पाँच पाँच नंबर वाले तीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जिनमें आपको जो है हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटिकल, इन तीन सब्जेक्टों में क्वेश्चन मिलेंगे। इंटरनल चॉइस भी सभी क्वेश्चन में दी जाएगी, यानी वन क्वेश्चन और करके दूसरा क्वेश्चन, कोई सा क्वेश्चन इनमें से कर लो, ऐसे करके दिए जाएंगे। तीन क्वेश्चन रहेंगे हिस्ट्री, पॉलिटिकल और जियोग्राफी से। इकोनॉमिक्स में से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। अब जो है तीन तीन नंबर वाले चार क्वेश्चन रहेंगे, जहां पर आपको सभी सेगमेंट से जो है एक एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा तीन तीन नंबर वाला। उसके बाद में दो दो नंबर वाले आठ क्वेश्चन रहेंगे, जहां पर भी बराबर डिवीजन हो रखा है सारे सब्जेक्टों में कि सब में दो दो आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद में जो है ऑब्जेक्टिव, यानी 20 नंबर के जो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, एक एक नंबर वाले कहते हैं जिनको हम। हिस्ट्री में छः नंबर के आएंगे, वो जियोग्राफी से आएंगे तीन नंबर के, पॉलिटिकल से आएंगे सात नंबर के, इकोनॉमिक्स से आएंगे चार नंबर के। अब इन्होंने क्लियर नहीं किया हमको कि कितने एमसीक्यू कैसे आएंगे, बट आप प्रीवियस ईयर पेपर देखकर आइडिया लगा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो, ये तो इन्होंने बता दिया इस बुक से इतने नंबर के आएंगे, जिनमें आपको 12 एमसीक्यू मिलेंगे, तीन वन वर्ड, तीन फिल इन the blank, दो असर्शन बेस्ड क्वेश्चन। पिछले साल का पेपर देखोगे तो आपको पता लग जाएगा कौन से सब्जेक्ट से असर्शन बेस्ड क्वेश्चन आएगा। हिस्ट्री का तो मेरे को कंफर्म है, I guess दूसरा पॉलिटिकल से होगा। अब जो है आप पेपर से कंफर्म कर सकते हो ये चीज़। उसके बाद में नेक्स्ट जो सेगमेंट आएगा केस स्टडी बेस्ड, इसमें आपको पहरा दिया जाएगा, पहरे को पढ़ो, उसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनको आपको अटेम्प्ट करना है। तीन तीन नंबर वाले चार मिलेंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे जो है सब में ही मिलेगा case study, political science, geography, history और economics. Each will comprise three question for one mark. तीन क्वेश्चन मिलेंगे एक एक नंबर वाले, ये आपको अटेम्प्ट करने हैं। पैसेज दिया जाएगा, पैसेज के नीचे क्वेश्चन होंगे तीन, उनका आंसर आपको लिखने हैं। सारे सेगमेंट जितनी चार किताबें, चारों किताबों में से आपको एक एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। पाँच नंबर का आएगा आपका मैप। मैप में आपको जो है हिस्ट्री दो नंबर की आएगी, दो नंबर दो लोकेशन हिस्ट्री की आएंगी, तीन लोकेशन जियोग्राफी की आएंगी। मैप आपको जो है पेपर में टीचर्स के द्वारा प्रोवाइड कराया जाएगा। अब इसमें जो है दो सेक्शन ए और B will be asked from history and geography. Sections बना के पूछे जा सकते हैं, लास्ट ईयर का पेपर देख लेना, उससे आपको अच्छे से आइडिया लग जाएगा। अब जो है नेक्स्ट सब्जेक्ट देखते हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट है फिजिकल एजुकेशन, क्योंकि ये सब्जेक्ट और करा रहा हूँ बस मैं आपको। ये सब्जेक्ट कराने का पर्पस बस ये है क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स के पास में फिजिकल एजुकेशन ही होता है हिंदी मीडियम में। तो इसको देख लो एक बार। स्वास्थ्य शिक्षा सात नंबर की, व्यक्तिगत स्वास्थ्य पाँच नंबर, शारीरिक शिक्षा आठ नंबर, संतुलित आहार छः नंबर, भारत में योग का इतिहास आठ नंबर, खेल प्रतियोगिताएं आठ नंबर, मद्यपान धूम्रपान नशीले पदार्थ छः नंबर, प्राथमिक चिकित्सा सात नंबर, साहसिक खेल पाँच नंबर। तो साठ नंबर का पेपर आएगा। ये आपके चैप्टर्स हैं, हैं नौ चैप्टर आपकी बुक में, तो ये नौ चैप्टर आपके इस तरीके से रहने वाले हैं। अब आपको दिखा बता देता हूँ कि क्वेश्चन पेपर का जो डिज़ाइन है वो किस तरीके से देखने को मिलेगा। वैसे तो पता है ये प्रैक्टिकल होगी तो प्रैक्टिकल के नंबर अलग से लगते हैं इसमें। अब इसमें आपको जो है एक एक नंबर के पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें छः होंगे एमसीक्यू, तीन होंगे खालिस्तान, तीन होंगे वन वर्ड, तीन होंगे असर्शन रीजन। नए कंसेप्ट पे है, पिछले साल के पेपर्स देख सकते हो इसके लिए। दो नंबर वाले जो है छः क्वेश्चन मिलेंगे, दो में चॉइस मिलेगी। तीन नंबर वाले भी छः मिलेंगे, दो में चॉइस मिलेगी। पाँच नंबर वाले तीन मिलेंगे और सब में आपको चॉइस देखने को मिलेगी, यानी कि चॉइस आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट में भी, और काफ़ी ईजी भी पेपर आता है, इतना हार्ड पेपर नहीं आता फिजिकल का, बहुत आसान पेपर आता है। तो ये थे आपका जो है टोटल मैंने बता दिया है सारे सब्जेक्ट्स का मेन मेन का, ठीक है। सिलेबस अगर आपको देखना है यहाँ पे जो है CCL chapter dot com website पर जब आप आओगे तो इसमें जो है आपको HBSE बोर्ड का एक सेक्शन मिल जाएगा। ये देख रहे हो, अगर मोबाइल में खोलोगे तो तीन डंडे से ऐसे मिल जाएंगे आपको, मोबाइल में खोलोगे तो ऐसे डंडे से मिलेंगे, उन पर क्लिक करके खोल लेना। अभी इसमें HBSE बोर्ड का सेक्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आपको जो है Marking Scheme देखनी है, सिलेबस देखना है, मॉडल पेपर्स चाहिए, प्रीवियस ईयर के मॉडल पेपर भी अवेलेबल है यहाँ पे नाइन्थ क्लास के, और सेम उनको प्रैक्टिस भी कर लेना क्योंकि अब की बार भी शायद इनमें से एक आध क्वेश्चन देखने को मिल सकता है एग्जाम में। बट Old Question Paper जिनमें से ज़्यादातर पेपर आता है आपका, लगभग सेवेंटी टू एट्टी परसेंट पेपर आपका प्रीवियस ईयर पेपर्स में से ही देखने को मिलता है, तो इनको जरूर प्रैक्टिस करनी है। यहाँ पे मिल जाएंगे old question paper, important questions, books के सॉल्यूशन, सब चीज़ें आपको मिलेंगी। और पेड पीडीएफ भी यहाँ पे अवेलेबल है, तो वो भी आप यहाँ से परचेज कर सकते हो अगर आपका मन करे तो। अभी फिलहाल सिलेबस अगर आपको देखना है, सिलेबस सारी क्लासेस का है, यहाँ पे से भी डायरेक्ट चूज कर सकते हो नाइन्थ क्लास, या स्क्रॉल करते हुए जा सकते हो। नाइन्थ क्लास पे सीधे जाओगे तो यहाँ पे सारे सब्जेक्टों के डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है, डाउनलोड हो जाएगी आपकी सिलेबस वाली पीडीएफ, ठीक है। सारे सब्जेक्टों के अवेलेबल करा रखे हैं यहाँ पे, सेम ऐसे बाकी क्लासेज के भी हैं। उसके अलावा जो है यहाँ पर आपको अगर आपको मैं ओल्ड पेपर्स दिखाऊं तो ओल्ड पेपर्स में आके देख लो, यहाँ पे नाइन्थ क्लास के अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस इतने सारे ईयर्स के पेपर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ से पीडीएफ वगैरह भी आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। और बाकी क्लासेज के भी यहाँ पे अवेलेबल काफ़ी सारी चीज़ें हैं आपके लिए इस वेबसाइट पर, तो ज़रूर से विजिट करना, काफ़ी हेल्प करेगी आपको एग्जाम्स में, ठीक है। चलो, और अगर चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।